और बात अकले खबर के करेंगे चातीजगर्ड बीजेपी की बड़ी बैठक जो है लोगसभाद चुनाव को लेकर काउंटिंग को लेकर मन्थन किया जारा प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंग देव इस बैठक में मौझूद रहे उम्मीदवारों समेत बड़े नेता इस मौझूद रहे उम्मीदवार भी मौझूद थे तमाम और बड़े निता भी इस तौरान मौझूद रहे जिस बैठक में अकाश लाइब हमारे समाधा ता जुड़े हुए आकाश क्या जानकारी खबर को लेकर जी बिल्कुल आज भाजपा मुख्याले में बैठक हुई है किरन सीदेव इसमें सामिल थे इसके साथ ही जो संगठन के अमाम लोग थे वह मौझूद थे जो चार जून को भाजपा का परणाम चुनाओ का परणाम आने वाला है उसको लेकर बैठक हुई कि किस तरीके से काउंटिंग प्रक्रिया के दिन कारकरताओं को जिम्मेदारी दी जाएगे प्रदेश कर लोग समय और फनी का और प्रणाम चुनाओ के बाद पहली बैठक है ऐसे में जो चुनाओ के दो जिसमें और जो निकल के आएगा वो संगठन का दिशा निर्देश कारकरताओं को उस पे मिलेगा जी और क्या रण नीती बनाएगा इस पूरे मामले को लेकर जिसमें सापतोर से कहा गया है क्योंकि अलग-अलग जगह वोटे काउंटिंग होना है हर जीले में काउंटिंग होना है ऐसे में सभी जीले इस तरपर जो जिम्मेदारियां कारकरताओं को दी जाएगी बिंदु वार उसके निर्देश जो है संतोष पांडे का भुपेश बखेल पर निशाना देखने को मिला है काउंटिक से पहले वारपल अटबार का दोड़ जारी है और राजनान गाम से दस जन्पद को पालने वाला उमीद वार भुपेश बखेल को जनता ने जवाब दिया है संतोष पांडे कह रहे हैं बीज़ेपी के पक्ष में नतीचे आएंगे संतोष पांडे प्रदेश की 11 की 11 सीट पर जीत का दावा भी कर रहे हैं पर नजर पूरे देश की ठीकी हुए पूर मुख्य मंतरी भुपेश बखेल वहां से चुनाओ लड़े आप मैदान में थी क्या लग रहे हैं परणाम आने वाले आपने ठीक कहा सुभाविक है जब पूरो मुख्य मंतरी और 36 गड़ का ऐसा मुख्य मंतरी जो पूरे 10 जन्पत को पालता था और जिसको ATM कहते थे और राजनान गाओं से जब जा करके चुनाओ लड़े तो नाद गाओं की जनता भी उत्साहित थी कि पूरी भरपाई करेंगे तो सुभाविक है कि जनता में और पूरे देश में राजनान गाओं की और निगाह होना 11 सीटों का लक्ष जो रखे थे क्या लग रहा है क्लें स्वीप इस बार ग्यारा में 11 सीट भाजपा जीतेगी सरगुजा से लेकर के बस्तर तक कोई भी सीट ऐसी नहीं है जो मैं यह कहूंगा कि सभी में हम सबल हैं जीत की तैयारियों को लेकर कुछ कर रहा हैं बिल्कुल क्यों नहीं जीत की तैयारी को लेकर के हम सभी उत्साहित हैं हमारा काउंटिंग हाल से लेकर के और बाहर भी सप्रकार की जस्निकी तैयारी है जीत की तैयारियों को लेकर जो तैयारियां चल रही इसके साथ ही बैठक को लेकर उन्होंने कहा काउंटिंग की तैयारी पर आज समिछा बैठक है उस पर फोकस किया गया है कैमरामन राजिन शींग के साथ अकाश शुकला न्यूज 18 रायपूर 36 गड़ बीजेपी ने एक और कार्टून पोस्ट जारी के अभूपेश बगेल कुखाई में गिरता हुए दिखाया गया जिसमें लिखा है अमेट स्याही से होगा अब की बार 400 प्यार इंडिया गट बंधन का घमंड तूटेगा फिर से एक बार इदर मुंगेली में लू लगने से एक शक्स की मौत हो गए घेत में बज़र्ग की लाश शप आई गई है मविशी चराने के लिए बज़र्ग निकला था और लू लगने से उसकी मौत हो गए जिलास पताल उसके शब को लेचाया कि आप उसमाटम हुआ प्रिशन गर्मी से लोग खासे परिशान हैं और ऐसे में एक अबज़र्गती की जान चली गई मौसम जो है बिलकुल साथ नहीं दे रहा है विफरीत बना हुआ है और ऐसे में लोगों को इस्तला दी जा रही है बाहर बहुत जरूरी हो तब ही निकले हैं लेकिन गर्मी निक्षेत्रों में क्या जो लोग प्रिशान्थ हमारे समधता हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़े कुए हैं मुंगेली से प्रिशान्थ क्या जानकारी इस घटना को लेकर जी मैं बता दू कि एक बुजूर्गे जो भगत सप्रे जिसका नाम है वो ममें से चराने के लिए खेत गया हुआ था और घर वापक निया है जिसके बाद परिशन उसकी तलास में निकले तो खेत में उस बुजूर्गे की तलास में दिया और असंकर जाता ही जा रही है कि उसकी मौत जो है लू लगने से हुई होगी तो जिस तरह का भिशन गर्मी मुंगेली जिले में बढ़ रहा है और प्रदेश के सबसे गर्म जिले में मुंगेली जिला देखने के लिए मिल रहा है लगत तरह दिकारी भी अपील कर रहा है कि जिस तरह भिशन गर्मी पढ़ रही है लूग अकहर है और तेज धूप में लोग बाहर ना निकलें लेकिन जिस तरह घटना सामनेelect जताई जारी जा रही है दुसरी मौत है क्योंकि एक महिल राइपूर के मंतरी आई आई में मैंनेजमेंट की गुर सीख रहे हैं आज से एक जून तक औरियन्टेशन का रिक्रम का आयोजन किया जा रहा है इसे साइस सरकार और आई आई मिलकर आयोजित करवा रही है जिससे चिंतन शिवर नाम दिया गया मंतरियों की क्लास शाम साथ बज़े तक चलेगी इस दोरान देश के चर्चित विशय विशी शक्य मंतरियों को सुशासन से लेकर उद्योग शिक्षा स्वास्त और संचार मीडिया प्रबंधन की गुर सिखाएंगे यहां पर आई आई मिलकर के अलावा कई अन्य शेहरों से भी एक्सपर्ट्स जाने वाले दस साल के लिए रोड्मैप तयार करने पर चर्चा होगी पांच महिने में बीज़ेपी के सुशासन की पोल खुल चुकी है बीज़ेपी के चिंतन शिवेर पर कॉंग्रस ने तंजगसा है कॉंग्रस प्रवक्ता धनिंजय ठाकोट ने आरोप लगाया कि प्रद करेंगे जनता की समस्याओं को सुनेंगे नहीं तो कितने भी ट्रेंडिंग कर लें कितने भी इनको प्रसिशन दिया जाए इनको काम तो वही करना है कमिशन को भष्टा चार करना और आज इसपस्ट हो गया है कि 15 साल भाजपा के जो सरकार था जिस प्रकार से अर्ज़क्ता का महौल था पांच महें में दिख रहा है और कॉंग्रेस सासनकार के दौरान जो गूड गौर्नेंस था वो पूरी तरीकर से खतम हो गया और दुर्ग से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दुर्ग में आपस में दो पड़ावसी भिड़ गए दोनों के बीच मारपीट बिवाद हुआ है फूना खचर हो गया एक व्यक्ति तो इसमें सिर्फ रोड से हमला किया गया सुपेला थानाक शेत्र का ये मांदा बिलाई से खबर है जहां पर भूमाफिया के खिलफ निगम की टीम ने किसी शिकंजा कसा है आवएध प्लॉटिंग की शुकायत पर निगम की टीम पहुँच गई थी और निगम की टीम को देख कर भूमाफिया के लोग गुर्गे जो हैं वो भाग निकले सरकारी जमीन पर यहां पर आवएध रूप से प्लॉट काटने की भूमाफिया की तरफ से तयारी थी और यह कारवाई अब उनके लिए उन पर नकेल कसने जासी